Prayagraj के यमुना पार इलाके में एक युवक को प्रेम करना भारी पड़ गया। अपने प्रेमिका से मिलने गए युवक की गोली मारकर हत्या कर दी गई। हालाँकि प्रथम दृष्टया यह ऑनर किलिंग का मामला लग रहा है। ऑनर किलिंग का पूरा मामला नैनी थाना क्षेत्र के चक हीरानंद मोहल्ला का है, जहाँ लड़की उर्वशी मिश्रा से मिलने रात के समय अरुणव सिंह आया था। बता दें कि भोर में लड़की के घर से गोली चलने की आवाज सुनकर मौके पर पहुँचे लोगों ने देखा तो अरुणव खून से लथपथ था और उर्वशी लहूलुहान हालत में पड़ी हुई थी। युवक की गोली मारकर हत्या कर दी गई, जबकि गोली लगने से जख्मी युवती को इलाज के लिए एसआरएन अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहाँ जीवन और मौत के बीच जूझ रही है।
तो ओवरऑल एक प्रेम प्रसंग का मामला समझ में आ रहा है। लाइसेंसी पिस्टल से गोलियाँ चली हैं। मौके से पुलिस को चार खोखा कारतूस पुलिस ने बरामद किया है। लाइसेंसी पिस्टल पुलिस ने फील्ड यूनिट के माध्यम से कब्जे में ले लिया है। लड़का जो मृतक है, जिसका नाम अर्णब सिंह सामने आया है, उसके पैंट के पॉकेट से एक कीपैड मोबाइल फ़ोन भी मिला है। ये जानकारी मिली है कि लड़की बारहवीं कॉमर्स की छात्रा थी, महर्षि विद्या मंदिर में पढ़ती थी। लड़का भी महर्षि विद्या मंदिर में पढ़ता था और ग्यारहवीं या बारहवीं का छात्र था।
यह पूरी घटना उस समय हुई जब युवती से मिलने उसके घर युवक गया था। गोली किसने मारी अभी इसका खुलासा तो नहीं हो सका है। प्रेमी प्रेमिका को गोली लगने की सूचना मिलते ही पुलिस के आला अधिकारी मौके पर पहुंचकर घायल को अस्पताल में भर्ती कराया। वहीं प्रेमी के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। मौके पर आला अधिकारी जाँच पड़ताल कर रहे हैं। फिलहाल अभी चर्चा यही है कि अरुणव को उर्वशी के घरवालों ने गोली मारी है। गोली मारने के बाद अनुमान लगाया जा रहा है कि उर्वशी को भी गोली मारी है। जानकारी मिलने पर एसएसपी भी पहुँचे। बंद कमरे में उर्वशी के घरवालों से एसएसपी पूछताछ कर रहे हैं। एसएसपी अजय कुमार ने बताया कि मृतक अरुणव सिंह और घायल लड़की उर्वशी दोनों नैनी में पीडीए कॉलोनी स्थित महर्षि विद्या मंदिर इंटर कॉलेज में इंटर में पढ़ते थे। दोनों के बीच प्रेम प्रसंग चल रहा था। लड़की के पिता ढाबा संचालक है। उसके पास लाइसेंसी पिस्टल है। वो रात को ढाबा से लौटे तो पिस्टल निकालकर मेज पर रख दिया। सुबह गोली चलने की आवाज सुनी तो वो छत पर गए। देखा तो लड़का मृत अवस्था में पड़ा था और लड़की घायल थी।
घायल लड़की की बुआ की एक लड़की भी यहाँ रहती है। उसने बताया कि अर्णब सिंह और इस घायल लड़की के बीच में दोस्ती थी और इंस्टाग्राम पर दोनों की बातचीत होती थी।
काफ़ी महीनों से। ये चीज़ें शुरुआती छानबीन में सामने आई हैं। तहरीर प्राप्त हुई है, शुरुआती तहरीर को तत्काल पुलिस दर्ज कर रही है। पोस्टमार्टम के बाद चीज़ें और स्पष्ट हो जाएंगी और गहराई से छानबीन करके यह पता लगाने की कोशिश की जाएगी कि मृत्यु की क्या परिस्थितियां बनी हैं। यदि यह सुसाइड इत्यादि की घटना है तो किन परिस्थितियों में है, और यदि यदि किसी और ने गोली चलाई है और सीन क्रिएट किया है तो उसके भी बारे में पुलिस पड़ताल कर लेगी। अभी चूँकि शुरुआती छानबीन अभी चालू हुई है, आपको डिटेल से आगे अवगत करा दिया जाएगा।
क्षेत्र में चर्चा है कि लड़की के पिता नहीं रात में प्रेमिका से मिलने गए युवक को गोली मारकर मौत के घाट उतार दी और लड़की को फंसाने के लिए भी उसे गोली मार दी गई है। क्षेत्र में यह भी चर्चा है कि यह मामला पूरी तरह से ऑनर किलिंग का है, लेकिन जैसे जैसे पुलिस की जांच आगे बढ़ेगी प्रेमी प्रेमिका के गोली मारे जाने का मामला भी साफ हो जाएगा। हालांकि अभी तक दोनों के बालिग और नाबालिग होने का मामला भी साफ नहीं हो सका है। पुलिस का दावा है कि बहुत जल्द ही इस हत्याकांड का खुलासा कर दिया जाएगा।